economics का लेक्चर नंबर फाइव है, डिस्कस करना है हम लोगों को एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में। तो एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में हम लोग बात करें, इसके पहले हम लोग इसके थोड़े से एग्रीकल्चर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो वैसे तो कृषि जो है भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र का एक प्रमुख घटक माना जा सकता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय जो कृषि थी बहुत ज़्यादा पिछड़ी थी और उस समय कृषि में श्रम और भूमि की जो उत्कम थी, किसान जो थे वो आपका परंपरागत जो कृषि पद्धतियाँ हैं उसी से ही कृषि कार्य करते थे और कृषि कार्य केवल आपका जीवन निर्वाह हेतु ही किए जाते थे। इन दोनों आपका बड़े पैमाने पर कृषि का वाणिज्यीकरण भी नहीं हुआ था। तो एक तरह से परंपरागत रूप से अगर देखा जाए तो इस तरह से चल रहा था जिस तरह से हल के द्वारा चलाया जाता था, मतलब कोई भी नया नवीनीकरण नहीं और वाणिज्यीकरण नहीं था और सिंपल सा जीवन निर्वाह के लिए उस समय कृषि की चीज़ें जो थी वो चल रही थी। जब स्वतंत्रता प्राप्त हुई उसके बाद तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत में जो सकल घरेलू उत्पाद में कृषि और संबंध क्षेत्रों का योगदान जो था लगभग से 50 परसेंट के आसपास बोला जा सकता है। लेकिन इसके बाद सकल घरेलू उत्पाद में कृषि और जो संबद्ध क्षेत्र है उसकी भागीदारी लगातार कम होती गई। वर्तमान में सकल घरेलू उत्पाद में आपका कृषि क्षेत्र की जो भागीदारी है लगभग से 17 परसेंट के आसपास है और भारत में कृषि का उत्पादन जो है लगातार बढ़ रहा है। आज भारतीय कृषि जो है भारत की खाद्यान्न आवश्यकताओं को पूरा करने में पूरी तरह से सक्षम बोली जा सकती है। भारतीय कृषि इस महत्व जो भारतीय कृषि का जो महत्व है इस बात से भी परिलक्षित होता है कि दुनिया के मात्र 2.4 परसेंट क्षेत्र और 4.2 परसेंट पानी से हम विश्व की लगभग साढ़े सत्रह प्रतिशत आबादी का भरण पोषण करने में कामयाब होते हैं। तीन पॉइंट्स यहाँ से निकल के आए। एक तो ये विश्व की साढ़े सत्रह प्रतिशत आबादी जो है भारत में रहती है। इसके अलावा अगर एरिया वाइज बात की जाए दुनिया के मात्र 2.4 परसेंट क्षेत्र, मतलब सिर्फ 2.4 परसेंट क्षेत्र है पूरी दुनिया के हिसाब से अगर भारत की बात की जाए तो। और तीसरा था आपका 4.2 परसेंट पानी, यहाँ पे सिर्फ मतलब टोटल जितना भी विश्व में पानी है वहाँ का इसका 4.2 परसेंट है। वैसे ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन दुनिया का 2.4 परसेंट क्षेत्र और विश्व की लगभग साढ़े सत्रह प्रतिशत आबादी, ये दो पॉइंट्स आपके निकल के आते हैं। तो आबादी का भी भरण पोषण करने में कामयाब है। आज भारत ने खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त कर ली है, बहुत सारी चीज़ों में आत्मनिर्भर है भारत, पहले से ही नंबर वन की पोजीशन पे है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था की जो प्रगति है और विशेषकर भारत के जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनके विकास हेतु कृषि क्षेत्र का विकास जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यह भारतीय अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा असंगठित क्षेत्र है और यह निजी क्षेत्र में सबसे अधिक रोजगार के अवसर प्रदान करने वाला अकेला व्यवसाय है।
अगर वहीं बात की जाए निजी क्षेत्र में तो सबसे अधिक रोजगार अवसर पैदा करने वाला अकेला व्यवसाय है। भारतीय जनसंख्या का लगभग से 48 परसेंट हिस्सा मान लीजिए आज भी आपका कृषि और इससे संबंधित गतिविधियों में ही कहीं ना कहीं कार्यरत है। कृषि क्षेत्र में आपका जो नवीनतम विकास हो रहे हैं उनकी वजह से बहुत सारी चीज़ें बदल गई हैं। पोल्ट्री हो गया, मांस हो गया, बागवानी हो गई, इस ये सारी की सारी चीज़ें जो साइडलाइन चल रही हैं और इससे रोजगार और जो स्वरोजगार हैं उनके कहीं ना कहीं अवसर भी बढ़ गए हैं। तो पहली तो एक हेडिंग डालिएगा, तो लिखाते भी चलता है, लिखिएगा सबसे पहले तो कृषि क्षेत्र हेडिंग डालिएगा, कृषि क्षेत्र, और उसके अंदर थोड़ा सा लिखिएगा भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारतीय जनसंख्या का लगभग 48 प्रतिशत हिस्सा, भारतीय जनसंख्या का लगभग 48 प्रतिशत हिस्सा आज भी कृषि और संबंधित गतिविधियों में, आज भी कृषि और संबंधित गतिविधियों में कार्यरत है, संबंधित गतिविधियों में कार्यरत है। और भारत में कृषि का उत्पादन लगातार बढ़ रहा है। भारत में कृषि का उत्पादन लगातार बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। आज भारतीय कृषि, आज भारतीय कृषि भारत की, आज भारतीय कृषि भारत की खाद्यान्न आवश्यकताओं को, आज भारतीय कृषि भारत की खाद्यान्न आवश्यकताओं को पूरा करने में, पूरा करने में सक्षम है। अब बात करेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था में जो कृषि क्षेत्र का महत्व है, importance of agriculture in Indian economy. तो अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान क्या है उसके बारे में हम लोग बात करें। कृषि क्षेत्र का भारत के सकल घरेलू उत्पाद में एक इंपॉर्टेंट रोल बोल सकते हैं। वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ पचास इक्यावन चल रहा था, ये अब लगभग 51 परसेंट के आसपास था। उसके बाद फिर आपका धीरे धीरे नीचे होता चला गया। सकल घरेलू उत्पाद या फिर आपका सकल मूल्य संवर्धन में कृषि के प्रतिशत योगदान में कमी अर्थव्यवस्था में कृषि के महत्व में गिरावट को नहीं दर्शाती है, अपितु यह बोल सकते हैं कि यह केवल अर्थव्यवस्था के द्वितीयक तथा तृतीयक क्षेत्र के सापेक्ष जो है तीव्र वृद्धि को दर्शाती है। जैसे हम लोगों ने एक चीज देखी थी, 51 परसेंट के आसपास, 50 के आसपास जीडीपी थी, ठीक है, टोटल जीडीपी का 50 परसेंट आपका कृषि से ही प्राप्त हो रहा था। उसके बाद ये आपका 17 परसेंट के आसपास इस टाइम पे आ गया। तो रीजन क्या है कि कृषि क्षेत्र की जो लोग हैं वो हट गए, या फिर वहां से जो प्रॉफिट है वो मिलना बंद हो गया, या फिर क्या? ऐसा कुछ नहीं है।
अगर हम लोग बात करें प्राइमरी, सेकेंडरी और थर्ड, तीन सेक्टर्स होते हैं, ठीक है, थर्ड आपका सर्विस सेक्टर होता है। तो सेकंड और जो थर्ड सेक्टर है उसका ग्रोथ जो है वो ज़्यादा हुआ। अगर अपेक्षा की जाए या फिर बात की जाए आपका पहले सेक्टर से, प्राथमिक सेक्टर से, तो तीसरे सेक्टर और दूसरे सेक्टर का जो बढ़ोतरी है, ग्रोथ है, वो अधिक हुआ, जिसकी वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था में जो आपका कृषि है इसका जीडीपी में परसेंटेज जो है वो कम होता चला गया। मैन पावर जो है वो सबसे ज़्यादा आपका इसी में लगी हुई है, ऑलमोस्ट 48 परसेंट के आसपास, बहुत बड़ा एक दायरा होता है, 48 परसेंट के आसपास आज भी आपका प्राथमिक क्षेत्र में ही है, प्राथमिक क्षेत्र में है या फिर उससे रिलेटेड किसी न किसी काम में इन्वॉल्व है। अब रोजगार के बारे में बात करें तो भारत में कृषि रोजगार का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, विशेषकर आपका जो ग्रामीण क्षेत्र में। और भारत में आज भी लगभग 50 परसेंट जो कार्यशील जनसंख्या है वो कृषि कार्य में ही कार्यरत है। तो इसका एग्जैक्ट आपका परसेंटेज तो आप नहीं बता सकते, लेकिन हाँ वही आपका 48, 49, 50, 51, 51 नहीं बोल सकते, आधी जनसंख्या बोल सकते हैं। तो 48 से 50 परसेंट के आसपास आपका अराउंड कृषि और कृषि क्षेत्र में फैला हुआ है। अब बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए खाद्यान्नों की आपूर्ति किस प्रकार से होती है उसके बारे में बात करें तो भारत में कृषि क्षेत्र के उत्पादन में लगातार वृद्धि हो रही है। तो वर्तमान में भारत को अपनी जो विशाल जनसंख्या है इसकी खाद्यान्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आयात पर निर्भर नहीं रहना पड़ रहा है। मतलब आयात लगभग, मतलब ये जो है कि खाद्यान्न आपूर्ति जो है वो लगभग से कंप्लीट हो जाती है, उसमें समस्याएं नहीं आती हैं। आगे चल के हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कौन से क्षेत्र में किस चीज़ की ज़्यादा बढ़ोतरी है, मतलब कौन से क्षेत्र में आपका, जैसे यूपी में गन्ना के मामले में शीर्ष पर है, ठीक है, एमपी में दलहन हो गया, सोयाबीन हो गया, बहुत सारी चीज़ें इस तरह से आती हैं, तो वो हम लोग आगे देखेंगे। अब औद्योगिक विकास के लिए कृषि क्षेत्र का इंपॉर्टेंस क्या है, रोल क्या है, महत्व क्या है, उसके बारे में अगर बात करें तो कच्चे माल के आपूर्तिकर्ता के रूप में कृषि क्षेत्र जो है अर्थव्यवस्था में औद्योगिक क्षेत्र की समृद्धि के लिए एक मुख्य रूप से महत्वपूर्ण है। कृषि क्षेत्र के द्वारा औद्योगिक कच्चे मालों जैसे आपका कपड़ा उद्योग को कपास हो गया, तेल उद्योग को तेल बीज हो गए, चीनी उद्योग को गन्ने की आपूर्ति हो गई, ये सब की जाती है। और ये खाद्य प्रसंस्करण जो है उद्योगों को कृषि उत्पादों के रूप में कच्चा माल कहीं ना कहीं उपलब्ध कराता है। अब इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में इसका इंपॉर्टेंस रोल है, इंपॉर्टेंट रोल है। कृषि भारत में एक, कृषि जो है भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका योगदान देती है। भारत जो है चाय, जूट, काजू, तंबाकू, कॉफी और मसाले आदि का निर्यात करता है और ये सभी जो हैं कृषि वस्तुएं भारत के कुल निर्यातों का एक बड़ा प्रतिशत साझा करती हैं।
अब पहले तो लिख लीजिएगा अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान, एक दो हेडिंग्स लिख लेंगे तो थोड़ा थोड़ा पॉइंट्स अगर आप लिखते रहोगे तो रिवीजन करने में बहुत आसानी होगी। हमेशा जब भी आप लिखते हैं तो बहुत ज़्यादा डाटा कलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, आपको लिमिटेड लिखना होता है। उसके बाद जब आप एक बार समझ जाते हो कि हाँ इसके बारे में ये लिखना है, तो फिर लिखने में दिक्कतें नहीं आती हैं, बहुत ज़्यादा समस्याएं नहीं आती हैं। तो अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान, हेडिंग डालिएगा, लिखिएगा कृषि क्षेत्र का, कृषि क्षेत्र का भारत के, कृषि क्षेत्र का भारत के सकल घरेलू उत्पाद में, सकल घरेलू उत्पाद में महत्वपूर्ण योगदान है, महत्वपूर्ण योगदान है। भारत में कृषि, भारत में कृषि रोजगार का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। वर्तमान में, वर्तमान में भारत को, वर्तमान में भारत को अपनी विशाल जनसंख्या की, अपनी विशाल जनसंख्या की खाद्यान्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, खाद्यान्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आयात पर निर्भर नहीं रहना पड़ रहा है, आयात पर निर्भर नहीं रहना पड़ रहा है। अब गरीबी उन्मूलन में इसका इंपॉर्टेंट रोल किस प्रकार से है उसके बारे में हम लोग बात करें तो भा-, भारत में आपका ग्रामीण क्षेत्रों में आधी से अधिक जो श्रम शक्ति है वो आपका कृषि क्षेत्र में ही कहीं ना कहीं कार्यरत है। कृषि आज भी आपका निम्न आय वर्ग और निर्धन व्यक्ति को कहीं कहीं जीवन आधार है। कृषि क्षेत्र जो है वो खाद्य सुरक्षा का एक मुख्य अस्त्र बोला जा सकता है। अब इसका पूंजी निर्माण में किस तरह से सहयोग होता है उसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो भारत में पूंजी निर्माण प्रक्रिया में कृषि क्षेत्र का जो सहयोग है आवश्यक होता है। कृषि उत्पादों के उत्पादन के रूप में तथा गैर कृषि उत्पादों की मांग के रूप में भारत में कृषि का जो केंद्रीय स्थान है। गैर कृषि उत्पादों की मांग के महत्वपूर्ण स्रोत होने के रूप में कृषि जो है अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र में निवेश को प्रेरित करता है। कृषि क्षेत्र में किसी भी प्रकार की मंदी से औद्योगिक क्षेत्र में भी मंदी उत्पन्न हो जाती है और इसके परिणाम स्वरूप सकल घरेलू उत्पाद की समृद्धि दर जो है वो गंभीर रूप से कहीं ना कहीं प्रभावित होती है।
अब आपको जो लिखना है, लिखना क्या है, समझना है, जो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, भारतीय कृषि का स्वरूप कैसा है, नेचर ऑफ जो इंडियन एग्रीकल्चर है वो किस प्रकार से है। तो हेडिंग से डाल लीजिएगा भारतीय कृषि का स्वरूप, भारतीय कृषि का स्वरूप। एक बार फिर से मैं ये रिपीट कर देता हूँ बात को अपनी, जितना भी आप लिमिटेड लिखेंगे डाटा उतना बेहतर लिख पाएंगे आपका, जब आपको लिखने को आएगा ये सारी चीज़ें मेंस में तो उतना बेहतर आप लिख पाओगे, ठीक है, क्योंकि हेडिंग्स आपको ज़्यादा डालनी होती हैं। और जैसे भारतीय, भारत में कृषि, भारत, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्व क्या है, इस तरह से क्वेश्चंस ही आपके बन जाते हैं और ये 250 शब्दों में ही बन सकता है बहुत आसानी से, ठीक। 20 शब्दों में, 50 शब्दों में, 100 शब्दों में तो बन ही सकता है। इसके अलावा 250 शब्दों में जो इसके लिए एक बोल सकते हैं कि बेस्ट ऑप्शन जो है 250 शब्दों में ही होगा। ऐसे ही क्वेश्चंस जो आपके इकोनॉमिक्स में बनेंगे वो 250 शब्दों में बनेंगे। बाकी जैसे मॉनेटरी पॉलिसीज वगैरह अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, सीआरआर हो गया, बैंक रेट हो गया, बहुत सारी इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो इतना लंबा आप नहीं समझा सकते हैं। 20 शब्द है अगर तो सफिशियंट है, समझा लेंगे, बहुत दिक्कत नहीं, 50 शब्द में भी आपका चला जाएगा। लेकिन 50 शब्दों का मतलब अगर वो पूछ रहा है, मतलब पूछा जा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है एक दो एग्जाम्पल भी आपको देना पड़ेगा, क्योंकि इकोनॉमिक्स में आप ज़्यादा इधर उधर नहीं लिख सकते हैं, बहुत लिमिटेड दायरा होता है। और ढाई शब्दों, ढाई सौ शब्दों में जब आप लिखोगे चीज़ों, किसी भी चीज़ को, तो इसी तरह की चीज़ें आपके एग्जामिनेशन में आएंगी। तो तरीका हमेशा आपको पकड़ना होता है कि किस तरह का तरीका जो है हमें अडॉप्ट करना है और किस तरह से हमको पढ़ना है। तो हम लोग बात करते हैं भारत का, भारतीय कृषि का जो स्वरूप है, नेचर ऑफ जो इंडियन एग्रीकल्चर है उसके बारे में। तो उसमें निम्न उत्पादकता, सबसे पहले हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। तो कृषि क्षेत्र में उत्पादकता से अभिप्राय जो होता है प्रति हेक्टेयर भूमि के उत्पादन से होता है। विश्व में आपका कई विकसित देशों की तुलना में भारत की जो कृषि उत्पादकता है बहुत ज़्यादा छोटी है, बहुत ज़्यादा कम है। कृषि क्षेत्र में निम्न, निम्न उत्पादकता जो है कृषि क्षेत्र के पिछड़ेपन का कारण बनती है। क्योंकि आपका बात की जाए तो कृषि क्षेत्र जो है वो आपका औद्योगिक क्षेत्र के लिए मांग का सृजन करता है और इसीलिए कृषि के पिछड़ेपन के द्वारा औद्योगिक क्षेत्र की समृद्धि भी कहीं ना कहीं धीमी हो जाती है। लगातार कृषि क्षेत्र जो है वो पिछड़ा होता ही चला जा रहा है और इसी का एक इफेक्ट भी पड़ जाता है कहीं ना कहीं औद्योगिक क्षेत्र में भी। अब लघु जोतों के बारे में हम लोग बात करें तो भारत में कृषि जोतों का आकार जो है सामान्यतः बहुत छोटा है। लघु जोते जो हैं कृषि समृद्धि की प्रक्रिया में कुछ रुकावटें लाती हैं, जैसे कृषि का यांत्रिकरण कठिन हो जाता है, मतलब अगर मशीनीकृत किया जाए चीज़ें तो कहीं ना कहीं कठिन हो जाता है क्योंकि छोटी जोते हैं।
लघु और सीमांत स्तर पर कृषि जो है निरंतर ही लाभ के लिए उद्यम के स्थान पर निर्वाह का एक स्रोत बनी हुई है। मतलब प्रॉफिट कमाना तो छोड़िए, सिर्फ़ एक जीवन निर्वाह का, जैसे स्टार्टिंग में ही बात हुई तो जीवन निर्वाह का एक स्रोत बन पाया है, बाकी ऐसा नहीं कि इससे प्रॉफिट आ रहा है। और हम लोग ये सिर्फ़ बात करें भारतीय कृषि में उन कृषकों के बारे में जो मैक्सिमम पर्सन्स हैं, उनके बारे में नहीं जिनके पास ज़मीनें बहुतायात में हैं और वो अपने तरीके से काम करते हैं। तो हम लोग उनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं जो एक्चुअल में भारतीय फार्मर्स हैं और उनकी स्थिति क्या है कृषि में। इकोनॉमिक्स से आप बहुत कुछ सीख पाओगे। तो कृषि का यांत्रिकरण कठिन हो जाता है। इसके अलावा लघु जोतों की वजह से आपका किसान जो है इनमें सुधार और उन्नत जो प्रति प्रौद्योगिकी है उनके प्रयोग होते प्रोत्साहित बिल्कुल भी नहीं होते हैं। अब कृषि क्षेत्र में बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, उसके पीछे क्या लॉजिक है उसके बारे में बात करें तो प्रच्छन्न बेरोजगारी एक शब्द आता है, ये भी आपका हेडिंग्स में बात अभी हम लोग लिखेंगे प्रच्छन्न बेरोजगारी के बारे में, क्योंकि प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है वो कृषि में ही पाई जाती है और एग्जामिनेशन में ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि प्रच्छन्न बेरोजगारी से क्या अभिप्राय है। देखिए किस प्रकार से प्रश्न बनते हैं वो आपको यहीं पे धीरे-धीरे मैं बताते रहूँगा, जैसे जैसे आपको जो चीज़ें आती रहेंगी उसी हिसाब से बताता रहूँगा कि इस तरह से प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो कृषि क्षेत्र में जो आपका मौसमी बेरोजगारी है और प्रच्छन्न बेरोजगारी है बहुत मात्रा में पाई जाती है। भूमि के एक निश्चित टुकड़े पर काम करने वाले व्यक्तियों की संख्या उनकी वास्तविक आवश्यकता से कहीं नहीं अधिक होती है। किसानों को कृषि कार्य के दौरान केवल एक वर्ष में, केवल वर्ष में कुछ माह ही रोजगार मिल पाता है। अब देखिए इसका मतलब अगर नहीं समझे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब थोड़ा सा नॉर्मल सी भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ। प्रच्छन्न बेरोजगारी का सीधा सा मतलब ये होता है कि अगर एक आप इस तरह से देखें, एक कार्य जिसको करने के लिए सिर्फ दो व्यक्तियों की आवश्यकता होती है, उसको करने में दस व्यक्तियों का लगा होना, ये आपका प्रच्छन्न बेरोजगारी हुई। मतलब ये आठ लोगों की कोई जरूरत नहीं वहाँ पे, लेकिन फिर भी वो लगे हुए हैं क्योंकि उनके पास और कोई कार्य नहीं है। तो अगर उनके पास कोई कार्य नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है वो किसी न किसी चीज में तो इन्वॉल्व होंगे ही। चाहे जैसे छोटी सी चीज समझ लीजिए, वैसे एग्जाम्पल ही देते रहता हूँ मैं कि एक जोत जैसे एक क्षेत्र है, मान लीजिए आप आपके पास एक जमीन का टुकड़ा है, एक बिस्वे का या दो बिस्वे का जैसा भी, ठीक है। तो फिर आपका नेक्स्ट जनरेशन जो हुआ, हो सकता है दो चिल्ड्रंस हो, तो वो क्षेत्र तो उतना ही है लेकिन बच्चे दो हो गए, ठीक है, तो वो अब आधा आधा हो गया। फिर उसके बाद हो सकता है कि उनके भी आगे जनरेशन इस तरह से चेंज हो, तो वो नहीं बढ़ रही है, वो उतनी ही है और उसी में बंटवारा होता चला गया। तो ऑब्वियस सी बात है। और अगर इसके परिप्रेक्ष्य में ये भी बोला जा सकता है कि अगर एक घर में लोग ज़्यादा हैं, ठीक है, तो काम करने की जगह तो सिमिलर है, सिर्फ उतनी है, एक ही बिस्वा है और घर में दस लोग हैं, तो कोई घर में बैठना वैसे भी नहीं चाहेगा, कहेंगे कि आप बेकार हो, वैसे भी एकदम बेकार हो जाओगे। तो बेटर यही है कि कृषि कार्य में ही लग गए और जहाँ पे दो लोगों की जरूरत है वहाँ पे आठ लोग लग गए। तो ये आपका पूरी तरह से प्रच्छन्न बेरोजगारी हुई कि उनका जो आठ लोग हैं बाकी के, इनका रोल ही क्लियर नहीं हो पा रहा है, उनका जो किस तरह से कार्य करना है या फिर उनका यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है। एक जो सही वर्डिंग होती है उनका सही से यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। तो चाहे तो प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है वो हेडिंग डालिएगा, कृषि क्षेत्र ऐसे लिखिएगा, कृषि क्षेत्र में बेरोजगारी का अधिक्य, कृषि क्षेत्र में बेरोजगारी का अधिक्य। इकोनॉमिक्स बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, अर्थव्यवस्था जो है बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है। लिखिएगा, कृषि क्षेत्र में मौसमी बेरोजगारी और कृषि क्षेत्र में मौसमी बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी बहुत मात्रा में पाई जाती है, बहुत मात्रा में पाई जाती है। प्रच्छन्न बेरोजगारी से मतलब, प्रच्छन्न बेरोजगारी से मतलब अंडरलाइन कर लीजिएगा, ब्लैक पेन से लिख लीजिएगा, कुछ लिख लीजिएगा, मतलब आप जब रिवीजन करो तो आपको प्रच्छन्न बेरोजगारी साफ साफ दिखना चाहिए। प्रच्छन्न बेरोजगारी से मतलब जिस स्थान पर एक व्यक्ति से ही काम चल सकता है, जिस स्थान पर एक व्यक्ति से ही काम चल सकता है, उस स्थान पर कई व्यक्तियों का लगा होना, उस स्थान पर कई व्यक्तियों का लगा होना यह दर्शाता है कि, यह दर्शाता है कि यहाँ पर प्रच्छन्न बेरोजगारी है, यहाँ पर प्रच्छन्न बेरोजगारी है। अब बात करेंगे भूस्वामी काश्तकार संघर्ष के बारे में। तो कृषि भूमि के एक बड़े भाग पर काश्तकारों द्वारा कृषि की जाती है। काश्तकार जो है भूमि के स्वामी तो होते नहीं, बल्कि वे भूस्वामी से भूमि पट्टे पर कृषि कार्य हेतु लंबित लेते हैं। आय का एक बड़ा भाग भूस्वामी के पास होता है और काश्तकार को कुछ भाग जो है वो प्राप्त होता है। तो वैसे ये भी आपका समझने वाली चीज है, भूस्वामी काश्तकार जो है, इसके बारे में अगर हम लोग बात करें, इसमें निर्वाह खेती होती है। भारत में मैक्सिमम जो लघु और सीमांत किसान होते हैं, किसानों का प्राथमिक उद्देश्य अपने परिवार के लिए जीवन निर्वाह के लिए उत्पादन करना कारण होता है, करना होता है, ना कि लाभ कमाने के लिए। तो स्टार्टिंग में ही जैसे हम लोगों ने जब एग्रीकल्चर की स्टार्ट की थी तो वहां पे डिस्कस किया था इस चीज के बारे में। तो भारत में जो आपका कृषि है वो कहीं ना कहीं प्रॉफिट के लिए नहीं, सिर्फ जीवन निर्वाह के लिए ही होती है। तो अर्थात आज भी भारत में मैक्सिमम जो निर्वाह है वो आपका कृषि क्षेत्र में होती है, मतलब कृषि में सिर्फ निर्वाह ही होता है। वर्षा पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी होती है, तो भारतीय कृषि जो है वो वही नहीं वर्षा पर बहुत ज़्यादा आधारित है तथा वर्षा की अनिश्चितता की वजह से कृषि उत्पादन में भी आपका अनिश्चितता जो है उत्पन्न होती है। भारत में आज भी आपका कृषि क्षेत्र में पर्याप्त जो और उन्नत जो सिंचाई सुविधाएँ हैं उनका कहीं ना कहीं अभाव पाया जाता है। कुछ पिछड़ी तकनीकी भी है। भारत में मैक्सिमम जो खेत हैं छोटे आकार के होते हैं और उन पर खेती करने वाले अधिकांश किसान जो है डिपेंडेंट होते हैं, अतः पिछड़ी तकनीकी का उपयोग करना उनकी कहीं ना कहीं बाध्यता होती ही है। इसी कारण यहाँ पे आधुनिक उपकरण जैसे ट्रैक्टर हो गया, ठीक है, थ्रेसर हो गया और जो भी कई नई सारी मशीनीकृत चीज़ें आती हैं कृषि से संबंधित, तो मशीनों का प्रयोग जो है सामान्य रूप से बहुत कम हो पाता है। मतलब वो बनाई तो जा रही कृषि कार्यों के लिए, लेकिन किसान उनका यूटिलाइजेशन ही नहीं कर पाता है, क्योंकि उतना ज़्यादा प्रॉफिट उनका निकल के आता नहीं, जिसकी वजह से वो सारी चीज़ें वो कर नहीं पाते हैं। अब आधुनिक कृषि आगतों का अभाव किस प्रकार से उसके बारे में बात करें तो आज भी भारतीय कृषि में आधुनिक जो आगतें हैं जैसे उन्नत किस्म की।